गोरखपूर की गीता प्रेस को गांधी शांती संबान दिये जाने के फैसले को लेकर कॉंग्रेस और भाजबा के बीच आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है गीता प्रेस को गांधी शांती पुरस्कार मिलने पर कॉंगरस नेता जैराम रपेश ने कई सवाल खड़े कर दिये उन्होंने कहा के ये बैसला वास्तमे पुरस्कार का उपहास है तो वहीं इस मसले पर यूपी के डिप्टी सिम केशो प्रसाद मौरे की प्रतिक्रिया सामने आई है केपी मौरे ने कॉंगरस पर हमलावर होते हुए कहा के कॉंगरस हमेशा सनातन धर्म का अपमान करती है उन्होंने कहा के गीता प्रेस एक प्रिंट प्रेस नहीं बलके भारति सनातन को बनाए रखने वाली जीवन रेखा है और गीता प्रेस को गांधे शान्ती पुरसकार मिलना गौरव की बात है डिप्टी सीम ने कहा के जैराम रमेश ने जो बयान दिया उसकी निंदा क्या मापी मांगने वाला काम नहीं किया है जो बिरोध करते हैं उनकी निंदा करना भी बहुत छोटा हो जाएगा उन्होंने तो मापी मांगने लाइक भी काम नहीं किया है ऐसे कांग्रेस को उतनरप्रदेश की जंता पहले ही नेस्ट नाबुद कर चुकी है उनको विदा कर चुकी है देश इनको विदा करने का काम करें वही कॉंग्रेस नेता जैराम रमेश के ट्वीट पर गोरखपुर के बीजेपी सांसत रवी किशन ने पलटवार करते हुए गीता प्रेस पर टिपणी करने वालों को गोरखपुरा कर गीता प्रेस को जानने और समझ को टिपणी करने के नसीहती रवी किशन ने कहा कि कॉंग शायद पाकिस्तानी शब्दों और पाकिस्तान को हमेशा लुभाने के लिए उनके वोड बैंग की जो राजनिती करते हैं आप लोगों को शरम आने चाहिए आप लोगों को आना चीए को रख मैं एरपोर्ट में आप लोगों का स्वागत करूगा गीता प्रेस ले जाऊँगा गांधी जी द्वारा लिखावा लेटर पहले आप पढ़ें वो लेटर को पढ़कर बताएं कि फिर उसके बाद आप लोग टिपपणी करें गांधी जी क् गीता प्रेस के बारे में क्यों गांधी सम्मान से यश्रश्वी प्रधान मंतरी मोधी जी ने नवाजा इस गीता प्रेस को ये जानना आपके लिए आप पूरे कॉंग्रेसियों के लिए और अभी शाम तक आपके सारे विरोधी जितने भी मोधी जी के विरोधी हैं मोधी पिरुदी शाम तक सब टपक पढ़ेंगे टेलिविजन के डिवेड में अपना मुँ बड़ा बड़ा खोल के सब लोगो को गोरखपूर गीता प्रेस आना चे, गांधी जी का पहले आप लोग लेटर बढ़िए। इसमें उन्होंने इस संगठन के महत्मा गांधी के साथ तकरार भरे संबंधों और राजनीतिक, धार्मिक और सामाजिक एजंडे पर उनके साथ 20 लड़ाईयों का खुलासा किया गया है। ये फैसला वास्तम में एक उपहात है और ये सावरकर और गोड़ से को पुरसकार दे ही है।